नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में और प्रोग्राम की शुरुआत exit poll से। जी हां, आज हम बात करेंगे कि आखिरकार क्या स्थिति है, exit poll क्या दावा कर रहे हैं और कितने बड़े हद तक किस पार्टी को कितना बड़ा फायदा मिल रहा है, किस पार्टी को कितनी सीटें मिल रही हैं। इन्हीं मुद्दों पर मेरे साथ बात करने के लिए मेरे सहयोगी मौजूद हैं और एक एक करके हम इनसे जानेंगे कि आखिरकार उत्तर प्रदेश में जलवा किसका चल रहा है, गठबंधन का ज्यादा असर देखने को मिल रहा है या फिर कांग्रेस पार्टी इस बार उत्तर प्रदेश में कुछ बड़ा तहलका मचा रही है या फिर बीजेपी अपने दम पर ज्यादा सीटें ला रही है। हालांकि अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश का चुनाव हो, उत्तराखंड का चुनाव हो, गोवा का चुनाव हो या फिर मणिपुर का चुनाव हो, तमाम चुनाव पर हमारी टीम लगातार काम करती रही है और आज जो कि आखिरी उत्तर प्रदेश में सातवें चरण का मतदान है, इस आखिरी चरण के मतदान में हमने ये देखा कि किस तरह से जनता अपने घरों से बाहर निकली है और 50% तक मतदान हो चुके हैं। सबसे पहले मेरे सहयोगी मृत्युंजय इनसे जानने की कोशिश करेंगे। मृत्युंजय, क्या लग रहा है इस बार किसकी सरकार बन रही है, महागठबंधन जीत रहा है या फिर भगवा उत्तर प्रदेश में छा रहा है?
देखिए राहुल, अगर अभी तक जितनी भी हमारे सामने जो जो सियासी तस्वीर खुलकर सामने आई है, अगर मैं उसकी बात करूं तो कहीं ना कहीं महागठबंधन की ताकत उत्तर प्रदेश के चुनावों में हमें ज़रूर देखने को मिली है। अगर आप पश्चिमी उत्तर प्रदेश की बात करें, जहां पर बीजेपी ने पिछली बार बहुत काफ़ी हद तक अच्छी सीटें निकाल ली थी, वहीं पर उन्हें इस बार सीटों का सबसे ज़्यादा नुकसान देखने को मिल रहा है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश की बात करें, खास करके जो मुजफ्फरनगर के इलाके हैं, जो माफ़ कीजिएगा, जो मुजफ्फरनगर की सीट है, मेरठ साइड की सीट है, इन सभी सीट जो जाट लैंड जिसको कहा जाता है, वहाँ पर कहीं ना कहीं आरएलडी और सपा का जो गठबंधन है।
लेकिन मृत्युंजय, बीजेपी तो दावा कर रही है इस बार भी हम 350 लेकर आएंगे, योगी आदित्यनाथ तो कह रहे हैं कि भगवा छा रहा है।
देखिए, साढ़े तीन सौ सीटें तो उनकी पिछली बार भी नहीं आई थी। पिछली बार भी एनडीए की कुल मिलाकर सीट तीन सौ पच्चीस, तीन सौ चौबीस, तीन सौ पच्चीस ही रह गई थी, तो साढ़े तीन सौ तो पिछली बार भी नहीं आई थी। और इस बार चुनावों में सिर्फ सपा को हटाना ही का मुद्दा नहीं है सपा पिछली बार की तरह, लेकिन इस बार देखा जाए तो किसानों के मुद्दे भी उतने ही हावी रहे हैं, कोविड का मुद्दा भी उतना ही हावी रहा है, शिक्षा भी उतनी हावी रही है।
यानी कि मेरे सहयोगी कह रहे हैं कि इस बार मुद्दों पर वोट हुई है। चमन मेरे साथ जुड़े हैं और चमन लगातार कई खबरों को कवर कर चुके हैं। चमन, क्या लग रहा है इस बार वाकई भगवा छा रहा है या फिर जो स्थितियों की बात करें जो तमाम गठबंधन है उनकी जीत हो रही है?
देखिए, कहीं ना कहीं ये आप कह रहे हैं भगवा छा रहा है। आप बीजेपी ने पाँच सालों के कार्यकाल के अंदर अपना काम किया है, जनता के लिए काम किया है। कोरोना के मामले हों, कोरोना में किस तरीके से लोगों को सुविधाएं दी गई, स्वास्थ्य व्यवस्थाएं दी गई, आप इसे भी देखिएगा। जनता काम के आधार पर वोट कर रही है, ये बात जायज़ है। और जनता कहीं ना कहीं बीजेपी की पाँच सालों के कार्यकाल से, जो उत्तर प्रदेश के अंदर बीजेपी का कार्यकाल रहा है, उससे योगी आदित्यनाथ जी से जनता कहीं ना कहीं बहुत खुश है।
बीजेपी ने कहीं ना कहीं तमाम योजनाएं लेकर के आई है।
लेकिन चमन अगर खुश है तो जनता दिखती क्यों नहीं है उत्तर प्रदेश में? और क्या लग रहा है वाकई बीजेपी अपने दम पर 300 सीटें निकाल लेगी जैसा कि योगी आदित्यनाथ दावा कर रहे हैं?
देखिए, 2017 में भी कहीं ना कहीं अखिलेश यादव की सरकार थी उस समय में, और किस तरीके से अखिलेश यादव की सरकार को परास्त प्रयास्त किया गया ये हम सभी जानते हैं। किस तरीके से उनको सीटों से उखाड़ करके बाहर फेंका गया ये हम सभी बहुत अच्छे से जान रहे हैं। तो बीजेपी कहीं ना कहीं दोबारा अपनी चीज़ों को सुधारने की कोशिश कर रही है, जनता उन्हें फिर से मौका देगी। जैसे लोकसभा में बीजेपी को दोबारा से मौका दिया गया, वैसे कहीं ना कहीं विधानसभा के चुनाव में भी बीजेपी को दोबारा से मौका जनता देने के।
अच्छा, सीटें बता दीजिए, सीटें कितनी आ रही हैं?
देखिए, सीटें जो हैं ये 10 मार्च को पता चलेगी, लेकिन आकलन करेंगे तो इस बार भी 300 पार का आंकड़ा रहेगा।
300 पार का आंकड़ा रहेगा ये कह रहे हैं, लेकिन मृत्युंजय से समझने की कोशिश करेंगे कि बीजेपी के तमाम बड़े नेता दावे तो खूब कर रहे हैं, सच्चाई कितनी है? क्या वाकई मृत्युंजय 300 पार है या फिर 100 से कम है?
देखिए, 300 पार तो मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा, 100 से कम सीटें भी नहीं आएंगी ये भी मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि बीजेपी सत्ता में सत्ता पक्ष है और हमेशा ही सत्ता पक्ष को हटाना काफ़ी मुश्किल रहा है। क्योंकि
चमन तो कह रहे हैं विकास हुआ है उत्तर प्रदेश में, सबको रोजगार मिला है, किसान भी खुश है, महिला भी खुश है, जनता भी खुश है, उत्तर प्रदेश में राम राज्य है।
उत्तर प्रदेश में अगर राम राज्य है तो फिर लखीमपुर खीरी की घटना भी हमें याद है, हमें हाथरस की घटना भी याद है।
हाँ, लखीमपुर खीरी की घटना भी याद है, हाथरस की घटना भी याद है, अमन त्रिपाठी के साथ जो हुआ वो भी याद है, और तमाम मुद्दे भी हमारे पास। चमन क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, तमाम मुद्दों पे जांच चल रही है और जब सरकार अगली आएगी तो उस पर भी काम किया जाएगा और कहीं ना कहीं जो भी चीज़ें हैं, देखिए, अगर कमल है, कमल पे लोग कीचड़ उछालते हैं, उछालने दीजिए, इतना कमल पे आप कीचड़ उछालिएगा, कमल उतना खिलता है। ठीक है।
कमल उतना खिलेगा। एक छोटा सा सवाल मैं अपने सहयोगी से पूछूंगा, मेरे सहयोगी शर्मा रहे हैं, लेकिन एक छोटा सा सवाल। उत्तर प्रदेश में आप खुद एक युवा हैं और युवा इस वक्त परेशान है, उत्तर प्रदेश में ही नहीं देश में, क्या लग रहा है वाकई योगी सरकार ने युवाओं को रोजगार दिया है? और अगर दिया है तो जनता और युवा क्यों जो है सरकार के फिर खिलाफ है?
योगी सरकार ने कुछ नहीं किया, ठीक है। मैं तो योगी सरकार को समर्थन करते नहीं, तो उसके बारे में बोलना भी नहीं चाहूँगा मैं।
जी, यानी कि मेरे सहयोगी साफ तौर पर कह रहे हैं और ये युवा हैं। देखिए आज उत्तर प्रदेश की हालत क्या समझिएगा, उत्तर प्रदेश में राम राज्य की दुहाई देने वाले, उत्तर प्रदेश में रोजगार रोजगार का नारा लगाने वाले, उत्तर प्रदेश में महिला सुरक्षा की बात करने वाले उस वक्त कहां थे जब हाथरस में घटना घटती है, उस वक्त कहां थे जब अमन त्रिपाठी के साथ घटना घटती है, और तमाम ऐसे मुद्दे हैं ना जो आज जनता के सामने खड़े हैं और बीजेपी नेताओं के चेहरे जिस तरह से उतरे हुए हैं, ये चेहरे बता रहे हैं कि अंदर अंदर कुछ और चल रहा है। क्या लग रहा है मृत्युंजय, बीजेपी नेताओं के चेहरे उतरे हैं, ये बीजेपी के नेता जो पहले आ, काफी खुश नजर आते थे, वाकई नतीजों से पहले घुटना टेक रहे हैं?
देखिए, काफ़ी पहले काफ़ी खुश इसलिए नजर आते थे क्योंकि एक तरफा जीत पहले 2017 के चुनाव में हमने देखी, 2019 के लोकसभा चुनावों में भी देखी, लेकिन इस बार उत्तर प्रदेश के चुनाव ये बता रहे हैं कि एक तरफा जीत नहीं है। मैं बिल्कुल फैक्चुअल बात एकदम करना चाहूँगा क्योंकि कई मुद्दे इस वक्त उत्तर प्रदेश में हावी हैं, चाहे वो किसानों के मुद्दे की बात की जाए और तमाम ऐसे बड़े मुद्दे हैं।
लेकिन अगर हम देखें जो बिल्कुल ग्राउंड रिपोर्ट्स हैं
वोट वोट जनता ने वोट इस बार किस पे किया, धर्म जाति पे या फिर मुद्दों पर?
जी देखिए, जनता ने तो इस बार वोट ज़्यादातर मुद्दों को लेकर ही किया है, कहीं ना कहीं मुद्दे मुद्दे इस बार चुनावों में ज़्यादा।
आपकी नजरों में क्या लग रहा है, मुद्दों को उठाने का काम किसने किया और कांग्रेस जमीनी स्तर पर कहां खड़ी है?
देखिए, अगर मुद्दों को उठाने का बात की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में मुद्दों को उठाने की बात तो इस बार सभी विपक्षी दलों ने की है, चाहे समाजवादी पार्टी के साथ आरएलडी का गठबंधन, उन्होंने भी कई मुद्दे इस बार उठाए, चाहे कांग्रेस की बात कर ले उन्होंने भी कई इस बार मुद्दे उठाए। और कांग्रेस की बात की जाए तो मेरा जो प्रेडिक्शन है, कम से कम आ, मैं ये कहना चाहूँगा कि सौ सीटें लगभग इस बार कांग्रेस पार्टी आराम से लेकर आ रही है।
सौ सीटें इस बार कांग्रेस ला रही है। चमन के पास चलते हैं, चमन कह रहे हैं कि विकास तो हुआ है, लेकिन चमन उत्तर प्रदेश में युवा जिसके पास डिग्री है वो ऐसे ही है। उत्तर प्रदेश के कई मुद्दे ऐसे हैं जिनको सरकार ने उठाया नहीं। अगर किसान अपनी आवाज उठाता तो सरकार कहती है रासुका लग जाएगी। क्या इसी तरह से काम करेंगे क्या?
2017 से पहले भी आपकी सपा की सरकार थी, बहुत अच्छे रोज़गार दिए गए थे, तभी जनता ने बीजेपी को वोट दिया।
हम्म
इस चीज़ को भी आप देखिएगा।
हम्म।
आप रोज़गार की बात कर रहे हैं, देखिए आप खुद कहते हैं कि बीजेपी ने देखिए रोज़गार जितना दावा किया है, जितना घोषणा पत्र में लिखा हुआ है उतने रोज़गार नहीं मिले हैं। लेकिन कहीं ना कहीं
अच्छा चमन, आपने कहा बीजेपी 300, वही 300 जो पश्चिम बंगाल में हुआ है,
देखिए ये तो 10 मार्च आने वाला बताएगा कि, कि 300 पार जाते हैं कि
लेकिन 10 मार्च तो ज्यादा दूर नहीं है।
तो दस मार्च ज़्यादा दूर नहीं है, तीन दिन का बस फ़र्क रह गया। कहीं ना कहीं देखिए टक्कर इस बार घमासान टक्कर है। आप कांग्रेस की बात कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश के अंदर कहीं ना कहीं तीन पार्टियां अभी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं।
हाँ।
बीजेपी तो ऑलरेडी सत्ता में।
कितने खुश हैं priyanka gandhi के कामकाज से, महिलाओं को लेकर जो ऐलान किया, युवाओं को लेकर ऐलान किया, किसानों को लेकर ऐलान किया।
देखिए महिला महिलाओं को लेकर के priyanka gandhi ने आवाज़ उठाई है, ये बहुत अच्छी बात है। और कोई भी महिला किसी महिला के लिए आवाज़ उठाई, ये बहुत अच्छी बात है, चाहे वो priyanka gandhi हो चाहे स्मृति ईरानी हो।
हम्म।
हमें इस चीज़ को समझना होगा। और ये हम मैं खुद
लेकिन स्मृति ईरानी ने तो कभी महिलाओं की आवाज नहीं उठाई।
नहीं, ऐसा नहीं है, आप तमाम इंटरव्यूज़ देखिए उन
अमेठी में कितना विकास किया स्मृति ईरानी ने?
देखिए विकास जो है वहाँ की जनता बता रही है, इस बार बताएगी वहाँ की जनता के अमेठी में कितना विकास हुआ है उनके कार्यकाल के दौरान। और rahul gandhi की अगर हम बात कर लेते हैं, rahul gandhi अगर विकास किए होते अमेठी के अंदर तो rahul gandhi को उनके गढ़ से उखाड़ करके नहीं फेंका जाता पिछले चुनाव में। ये कहीं ना कहीं जनता का आकलन सही रहा होगा।
जनता का आकलन सही रहेगा। चमन और मेरे साथ मेरे सहयोगी मृत्युंजय भी थे, मेरे एक सहयोगी युवा मित्र हैं, अपलोडिंग करते हैं, ये भी इन्होंने अच्छी जानकारी बताई। और exit poll की अगर बात करें तो कांग्रेस पार्टी जमीनी स्तर पर तो है, इसे हम नकार नहीं सकते। और वाकई जिस तरह आज परिस्थिति बदल रही है, समझ लीजिए कि बीजेपी का सुपना साफ होता नजर आएगा। हालांकि 10 तारीख को क्या कुछ होगा ये तो नतीजे तय ही कर देंगे, लेकिन मैं और मेरी टीम लगातार हम लोग चुनावी खबरों पर नजर बनाए हैं और थोड़ी देर में हम लोग लाइव कवरेज भी करेंगे और बताएंगे कि जो मतदान आज हुआ है उस मतदान से किसको कितना फायदा मिलेगा। चलिए आज के लिए इतना ही, मुझे और मेरे सहयोगियों को इजाजत दीजिए, नमस्कार।